नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। Waqf Act में बड़े संशोधन की तैयारी में मोदी सरकार, संसद में कल पेश हो सकता है बिल। बदलाव की तैयारी पर मोदी सरकार पर भड़के असदुद्दीन ओवैसी। Ayodhya rape case मामले में आरोपी Moid Khan पर योगी सरकार का एक्शन जारी। अब multi complex पर bulldozer चलाने की तैयारी, साथ ही एक और पुलिस वाले पर गिरी गाज। Uddhav ठाकरे के बिगड़े बोल, Amit Shah को बताया Ahmed Shah Abdali का वंशज, तो देवेंद्र फडणवीस को कहा खटमल। चुनावी मैदान में उतरी अरविंद केजरीवाल की पत्नी Sunita Kejriwal हरियाणा के सोहना में रैली को संबोधित कर कहा, अरविंद केजरीवाल शेर है, वो ना टूटेंगे और ना झुकेंगे। दंगे की चपेट में आकर झुलस रहा ब्रिटेन का कई शहर, तीन बच्चों की हत्या के बाद हिंसक प्रदर्शन, अब तक नब्बे लोग गिरफ्तार। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात वक्फ बोर्ड पर मोदी सरकार के बड़े एक्शन की। मोदी सरकार Waqf Act में बड़े संशोधन करने जा रही है। Waqf Act 1954 में बनाया गया था। वक्फ बोर्ड की संपत्ति के रखरखाव को लेकर ये एक्ट बना था, जिसके बाद से नियमों में बदलाव भी हुए। अब मोदी सरकार ने इस अधिनियम में व्यापक बदलाव करने की योजना बनाई है। इस एक्ट में बड़े संशोधन को लेकर 5 अगस्त यानी कि कल संसद में बिल पेश हो सकता है। कैबिनेट मीटिंग में संशोधित बिल को लेकर विस्तार से चर्चा की जा चुकी है। एक्ट में 40 संशोधनों पर मोहर लगाई गई है, तो ऐसे में कल का दिन काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। वैसे इस बदलाव को लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है, कई तरह की बयानबाजी हो रही है। ओवैसी भड़क उठे हैं। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि ये अपने आप में धार्मिक स्वतंत्रता के खिलाफ है। क्या कल बड़ा धमाका संसद में होगा?
भाई पांच अगस्त है, पांच अगस्त तो प्रधानमंत्री मोदी ने वैसे ही एक स्पेशल डे बना दिया है। पांच अगस्त को तीन सौ सत्तर हटाया गया था, पांच अगस्त को राम मंदिर के शिलान्यास किया गया था और पांच अगस्त को भूमि पूजन भी हुआ था। तो प्रधानमंत्री मोदी पांच अगस्त को इस ड्रैकोनियन कानून, एक ऐसा खतरनाक कानून जो कांग्रेसियों का पाप है, ये पाप से कम नहीं है। सेकुलरिज्म और वोट बैंक की राजनीति के नाम पे आपने एक ऐसा कानून बना दिया कि वक्फ बोर्ड के सात आदमी जिस जमीन पे उंगली रख दे कि कह दे कि ये तो वक्फ की जमीन है, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अभी सितंबर 2022 में आपने खबर सुनी होगी कि तमिलनाडु के एक गांव को एक वहां राम गोपाल नाम का शख्स बेचना चाह रहा था अपने घर को। जब वो गया कोर्ट और अपनी जमीन को बेचने की कोशिश की तो वहां अधिकारियों ने कहा ये तो आपकी जमीन ही नहीं है, तो वक्फ की जमीन हो गई है। पूरे के पूरे गांव को वक्फ वालों ने कहा, तमिलनाडु वक्फ बोर्ड ने, कि भाई ये हमारी जमीन है। वो बेच नहीं पाया। कोई नहीं बेच सकता, कोई कानून कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि आपने ऐसा कानून बना दिया कि सात मुसलमान तय कर लेंगे कि ये जमीन उनकी है तो फिर उनकी ही हो जाएगी। जबकि इस्लाम के पैदा होने से पहले से वहां पे एक मंदिर, पुरातन मंदिर उस गांव में था। तो ये पाप कब तक हिंदुस्तान इस सेकुलरिज्म के नाम पे ढोएगा? ये ओवैसी जो कह रहे हैं बकवास कह रहे हैं, बकवास कह रहे हैं। संविधान के निर्माताओं ने जब संविधान बनाया था तो वक्फ बोर्ड नाम की कोई चीज नहीं थी। इस तरह के वन साइडेड पावर ये कांग्रेस पार्टी के पीवी नरसिम्हा राव की जो सरकार थी 1995 में चुनाव से ठीक पहले इस तरह के कानून को पास किया था। और उसके बाद 2013 में चुनाव से पहले यही सोनिया गांधी, राहुल गांधी की पार्टी ने अजीबोगरीब पावर्स दे दिए थे जो संवैधानिक रूप से गड़बड़ है। और ये जो काम प्रधानमंत्री मोदी कर रहे हैं ये अपने मन से नहीं, ऑलरेडी इस ड्रेकोनियन कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल थी। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा कि ये क्या कर रहे हो आप, अपना पोजीशन बताओ, कानून बदलो या फिर हम कुछ करें। तो इसलिए कल पटाखे फूटेंगे, विस्फोट होगा, भूकंप आने वाला है लोकसभा राज्यसभा में, क्योंकि ये कानून तो पास होना ही है। और इसके ऊपर जो राजनीति हो रही है, आप देखिए सारे लोग इस पे बेनकाब होंगे।
जी, अब बात करते हैं अयोध्या में गैंगरेप मामले में योगी सरकार के ताबड़तोड़ एक्शन की। योगी सरकार ने एक और पुलिस सिपाही के खिलाफ एक्शन लिया है। अब भदरसा पुलिस चौकी में तैनात सिपाही रोहित यादव को सस्पेंड कर दिया गया। मामले को लेकर इसी पुलिस चौकी से ये तीसरा सस्पेंशन है। साथ ही आरोपी Moid Khan की बेकरी पर bulldozer चलने के बाद अब एक multi complex को गिराने की तैयारी की जा रही है, जो Moid Khan के एनआरआई मित्र के नाम पर बताया जा रहा है। मतलब एक्शन तेजी से हो रहा है, साथ ही राजनीति भी हाई है। इसी बीच आज भारतीय जनता पार्टी का तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल अयोध्या पहुंचा। अयोध्या में BJP के तीनों नेताओं ने गैंगरेप की पीड़िता और उसके परिवार से मुलाकात की और हर संभव मदद का भरोसा भी दिया है। योगी सरकार तो ताबड़तोड़ कार्रवाई कर रही है, लेकिन अखिलेश यादव क्यों नहीं अपने करीबी नेता के खिलाफ कोई एक्शन ले पा रहे हैं?
भाई मुस्लिम वोट बैंक का सवाल है, अगर Moid Khan के खिलाफ अगर ये लोग चले गए, बयान दे दिया या ये कह दिया कि भाई इसके खिलाफ कार्रवाई हो, मुसलमान नाराज हो जाएगा। मुसलमान नाराज हो जाएगा तो फिर अखिलेश यादव की राजनीति खत्म हो जाएगी। भाई इनकी राजनीति तो सिर्फ मुस्लिम वोट्स के ऊपर है। आपने क्या किया? आपका नगर अध्यक्ष जो है वो एक बच्ची के साथ बलात्कार करता है, उसको प्रेग्नेंट कर देता है और जब मामला तूल पकड़ता है तो धमकी देता है, पैसे का लोभ देता है, बार बार दबाव डालता है। पुलिस के ऊपर यह दबाव डाला जाता है कि एफआईआर दर्ज मत करो। और जब एफआईआर दर्ज हो जाता है, सरकार एक्शन लेती है, तो अखिलेश यादव कहते कि भाई डीएनए टेस्ट करो। चाचा कहते कि भाई नार्को टेस्ट करो। किसका? आरोपी का नहीं, Moid Khan का नहीं, BJP वालों का, पुलिस वालों का, दूसरे लोगों का। और अब वो आज भी कह देते हैं कि देखिए इस तरह के केसेस में बच्चियों को जो है वो पैसे देकर के इस तरह का बयान दिलवाया जाता है। दो महीने से ये बच्ची, ये प्रियंका गांधी और ये सारे लोग सीखे उस बच्ची से कि पैसा, पावर, गुंडागर्दी, सारे दबाव को झेलते हुए वो अपनी हक की लड़ाई लड़ रही है। लेकिन दिक्कत क्या है कि मुस्लिम वोट बैंक का सवाल है, वो किसी भी कीमत पे नाराज नहीं होना चाहिए। इसके लिए दिन को रात, रात को दिन, जो भी कहना हो हम कहने को तैयार हैं। यही अखिलेश यादव की राजनीति का पूरा सार है। सब लोग थू थू कर रहे हैं और बस इसलिए ये काम हो रहा है क्योंकि अभी वहां पे उपचुनाव होने वाले हैं। अखिलेश यादव हार गए तो ये जो बगल में बिठा करके रखते हैं अवधेश प्रसाद को लोकसभा में, उठा करके उसको पीछे फेंकेंगे, इनकी हेकड़ी निकलेगी, इनकी इज्जत भी जाएगी।
जी, अब बात करते हैं महाराष्ट्र की राजनीति की, जिससे देश की राजनीति भी गर्म हो गई है। महाराष्ट्र में साल के अंत में विधानसभा का चुनाव होना है और चुनाव से पहले जमकर बयानबाजी भी शुरू हो गई है। पुणे में एक रैली के दौरान Uddhav ठाकरे ने Amit Shah की आलोचना करते हुए उनकी तुलना Ahmed Shah Abdali से की। Uddhav ठाकरे ने कहा कि आज से मैं Amit Shah को अब्दाली ही कहूंगा। ये टिप्पणी शाह की उस टिप्पणी का जवाब था जिसमें उन्होंने ठाकरे को Aurangzeb fan club का नेता बताया था। साथ ही Uddhav ठाकरे ने फडणवीस को खटमल बता दिया। हालांकि Uddhav ठाकरे के बयान की जमकर निंदा भी हो रही है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने Amit Shah पर Uddhav ठाकरे की टिप्पणी पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि Amit Shah उन सभी के दुश्मन हैं जो देश के दुश्मन हैं। Uddhav ठाकरे कांग्रेस के स्क्रिप्ट पढ़ रहे हैं और लगातार हिंदुओं को पीड़ा पहुंचाकर बाला साहेब ठाकरे की आत्मा को चोट पहुंचा रहे हैं। इस तरह का बयान देकर क्या Uddhav ठाकरे चुनाव जीत जाएंगे?
देखिए, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आप ये खटमल तो सांप, किसी को छुचुंदर, पता नहीं किस किस तरह की भाषा का इस्तेमाल Uddhav ठाकरे करेंगे।
दिक्कत क्या है? उद्धव ठाकरे की दिक्कत यह है कि उनको कोई मुख्यमंत्री का उम्मीदवार बनाने देना नहीं चाहता। सात तारीख को सीट बंटवारे को लेकर के मीटिंग होनी है, सात अगस्त को। कांग्रेस पार्टी के सूत्र बता रहे हैं कि वो बिग ब्रदर के रोल में रहेगी, वो इस बार लोकसभा वाली गलती नहीं करेगी। ज्यादा से ज्यादा सीटों के ऊपर दो सौ अट्ठासी सीटों में से एक सौ पचास सीट के ऊपर वो खुद चुनाव लड़ना चाह रही है कांग्रेस पार्टी। और मुख्यमंत्री सीटों के बाद, चुनाव के नतीजों के बाद तय होगा, जिसकी ज्यादा संख्या होगी उस पार्टी का मुख्यमंत्री बनेगा। आपको तो अपने ही लोग नेता नहीं मान रहे और उसका जो उपाय ढूंढा है कि हम Amit Shah, मोदी इनसे लड़े। दो तीन चीजें वो साबित करना चाह रहे हैं। वो बता रहे कि भैया अब्दाली, अब्दाली कौन था भाई? वो मराठाओं को हराया था, बाहर से आया था। ये वही राग अलापना चाह रहे हैं जो ममता बनर्जी अलापती है, जो केजरीवाल अलापते हैं, जो अखिलेश यादव अलापते हैं कि गुजरात के दो लोग जो है महाराष्ट्र की सारी राजनीति के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं। ये सब पुराना ट्रिक है, कुछ नया ढूंढना चाहिए। और राजनीति में आप इस तरह की अभद्र टिप्पणी करेंगे तो उसका जवाब भी दूसरे तरीके से मिलेगा।
जी चलिए बढ़ते हैं आगे और बात अगली खबर की करते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तिहाड़ जेल में बंद है, कहीं से भी कोई राहत नहीं मिल रही है। ऐसे में हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव का मोर्चा उनकी पत्नी Sunita Kejriwal संभालती नजर आ रही हैं। वो जोर शोर से चुनाव प्रचार में लगी हुई है। इसी कड़ी में आज उन्होंने हरियाणा के सोहना में एक जनसभा को संबोधित किया और केजरीवाल को जिताने की अपील की। इस दौरान उन्होंने हरियाणा के लोगों से एक मांग भी कर डाली। उन्होंने कहा कि जैसे गुजरात के लोगों ने पीएम मोदी को जिताया, वैसे ही हरियाणा के लोग अब अरविंद केजरीवाल को जिताए। उन्होंने आगे सभा में कहा कि नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के लाल को जेल में डाला है। मोदी जी ने हरियाणा के लोगों को चुनौती दी है कि मैंने आपके बेटे को जेल में डाल दिया, अब जो करना है कर लो, क्या आप लोग ये अन्याय सहेंगे? मैं नरेंद्र मोदी को बता दूं कि अरविंद केजरीवाल जी शेर हैं और वो आपके सामने ना टूटेंगे और ना ही झुकेंगे। फुल फॉर्म में है Sunita Kejriwal.
भाई शेर है तो शेर पिंजड़े में बंद है, सर्कस वाला शेर बन गया है अरविंद केजरीवाल। और हरियाणा का बेटा कहाँ रहा? बेटा घर छोड़ के थोड़ी किसी और देश में जाकर के बैठ जाता है। वो तो दिल्ली का हो गया, दिल्ली का सब कुछ है, वो हरियाणा का रहा कहाँ? हरियाणा का वो तो आज तक नहीं रहा। हरियाणा वालों को तो वो गालियां देता है हरियाणा वालों से ये कहता है भाई पानी दिल्ली में दे दो। हरियाणा वाले हरियाणा के किसान को पानी नहीं चाहिए। पंजाब में उसकी सरकार है, वो ज्यादा पानी भी नहीं देता। हर चीज के लिए हरियाणा को दोष देता है। दिल्ली में पॉल्यूशन होता है, वो कहता है हरियाणा वाले पॉल्यूशन करते हैं। दिल्ली में पानी की कमी होती है तो कहते हैं भाई हरियाणा वाले पानी रोक चुके हैं। फिर अगर दिल्ली में बाढ़ आ जाता है तो बोलते हैं कि हरियाणा वालों ने डैम खोल दिया है। अरे हर चीज के लिए हरियाणा को आप गाली देते हो और किस मुंह से आप जाकर के हरियाणा के सामने वोट मांग रहे हो? हरियाणा का बेटा है लेकिन नालायक बेटा है। हर बेटा सुपुत्र नहीं होता, कुछ नालायक निकल जाते हैं। तो ये हरियाणा का नालायक बेटा है जो दिन रात हरियाणा को गालियां भी देता है और अब वहां पे वोट मांगने पहुंचा है। हरियाणा के लोग दिल्ली वालों से ज्यादा समझदार हैं, इसलिए हर बार ये चुनाव लड़ते हैं और हर बार वहां आम आदमी पार्टी की जमानत जब्त हो जाती है।
जी, आज की आखिरी खबर में बात ब्रिटेन में भड़की हिंसा की। ब्रिटेन के कई ब्रिटिश शहरों में एक बार फिर से हिंसक प्रदर्शन हुए हैं, जिसमें कई पुलिसकर्मी घायल भी हो गए हैं और काफी ज्यादा नुकसान भी पहुंचा है। ये देश में तेरह साल में सबसे बड़ा दंगा बताया जा रहा है। दरअसल हिंसा की ये आग तब भड़की जब उत्तर पश्चिमी इंग्लैंड में तीन बच्चियों की चाकू घोंपकर हत्या कर दी गई। हिंसक प्रदर्शन के दौरान Liverpool, Hull, Bristol, Manchester, Blackpool और ब्लैक फास्ट में बोतलें फेंकी गई, दुकानें लूटी गई और पुलिस अफसरों पर हमले भी हुए हैं। बताया जा रहा है कि अब तक नब्बे लोगों को गिरफ्तार भी इस पूरे मामले में कर लिया गया है। क्या कुछ ताजा अपडेट सामने आ रही है?
देखिए, ये कहानी शुरू हुई जब तीन बच्चियों की निर्मम हत्या कर दी चाकू घोंप के, और यह खबर आई कि ये इलीगल माइग्रेंट्स मतलब मुसलमानों ने ये काम किया है। सोशल मीडिया में पिछले दो सालों से लगातार इस तरह की घटनाएं सरेआम दिख रही हैं। ये तो इंग्लैंड है, इटली से भी खबर आ रही है, फ्रांस से भी खबर आ रही है, स्वीडन से खबर आ रही है। कई जगहों पे तो कुछ लोगों ने ये मान लिया है कि बर्दाश्त करने के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं है। अभी ये अचानक से इतना बड़ा मसला क्यों बना? वाई इंग्लिश पीपल, ये सारे लोग जो है ये इंग्लैंड के ओरिजिनल निवासी लोग हैं, व्हाइट पीपल, सिविलाइज्ड लोग ये काम कर रहे हैं, क्यों? उनके पेशेंस का लेवल भी जो है वो क्रॉस हो गया। आप सभ्य हैं, भले हैं, मृदुभाषी हैं, लेकिन एक समय ऐसा होता है कि जब आपका पेशेंस जो है हर चीज के लिए जवाब दे देता है।
लगातार अभी हमास को लेकर के आप इतनी बड़ी जघन्य अपराध वहां पे हमास के दरिंदों ने किया, 1200 बच्चे, लड़कियां, युवतियां, बच्चियां, उसकी हत्या की, घर में घुस घुस के मारा इजराइल के अंदर, और वहां पे मुस्लिम समुदाय हमास के झंडे को लेकर के प्रोटेस्ट करने निकला। चुपचाप ये लोग सहते हैं, डेमोक्रेसी, रूल ऑफ लॉ, इसका फायदा उठा करके ये लोग अभी हाल में ही शॉर्ट्स के साथ, गन्स के साथ ये लोग वहां प्रोटेस्ट कर रहे थे। तस्वीरें सोशल मीडिया में जाती हैं। इनकी पहचान संकट में आ गई है। ब्रिटेन ब्रिटिश की तरह दिखता नहीं है, ऐसा लगता है कि लाहौर बन गया है, ढाका बन गया है। तो फिर जब ये घटना, इस तरह की खबरें आई, लोगों ने अपने आप को, संगठन नहीं है, लोग अपने आप सड़कों पे उतरे हैं और इसका विरोध कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जितने विदेशी हैं, जितने मुसलमान ये जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इधर उधर से आकर के इंग्लैंड को बर्बाद कर रहे हैं, उठा के बाहर फेंको इन लोगों को। ये मामला चिंगारी का काम किया है। तीन बच्चों की मौत, इस ये इसने सिर्फ चिंगारी का काम किया है। आग लगना अभी बाकी है। अभी ब्रिटेन में हुआ है, कल पूरे यूरोप में यही चीजें होंगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital tv को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।